Dear students, today is our English grammar period and we are going to study chapter 5 pronouns. Pronouns means क्या होता है? सर्वनाम। आपने हिंदी में पढ़ा होगा, है ना? तो यहाँ पर देखिए एक सेंटेंस दिया है, Rohit went in search of Arun. Rohit wanted to show Arun Rohit's new bicycle which Rohit's father had bought for Rohit. यहाँ पर इस सेंटेंस में आप जब इसको रीड करोगे अच्छे से तो आपको कुछ ऑड लग रहा है। क्या ऑड लग रहा है कि यहाँ पर रोहित एंड अरुण ये दो नाउन जो है ये बार बार रिपीट हो रही है। जब कोई नाउन सेंटेंस में बार बार रिपीट होती है तो सेंटेंस कैसा हो जाता है? बोरिंग हो जाता है। ठीक है, तो हम क्या कर सकते हैं, नाउन को रिप्लेस कर सकते हैं किससे? प्रोनाउन से, है ना। मतलब नाउन की जगह हम किसका यूज़ कर सकते हैं? प्रोनाउन का यूज़ कर सकते हैं। अब ये सेंटेंस देखिए हम प्रोनाउन का यूज़ करके बनाते हैं, जैसे Rohit went in search of Arun. Sentence में जब पहली बार नाउन आती है कोई सी, है ना, तो वो तो वो ही रहती है अपने एग्जैक्ट फॉर्म में, लेकिन जब हम उसका उसी को वापस से रिपीट करते हैं तो उसकी जगह हम क्या यूज़ कर सकते हैं? प्रोनाउन यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो हमने रोहित की जगह क्या यूज़ किया? He wanted to show Arun की जगह यूज़ किया him, then Rohit's new bicycle की जगह हमने क्या यूज़ किया? रोहित की जगह हिज. ठीक है, एंड लास्ट में फिर रोहित था, उसकी जगह भी हमने क्या यूज़ किया? हिम। अभी सेंटेंस थोड़ा सा अच्छा लग रहा है, है ना, बार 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 एक ही वर्ड रिपीट नहीं हो रहा है। तो जो वर्ड हमने नाउन के प्लेस पर यूज़ किए हैं वो वो क्या कहलाए, क्या कहलाते हैं? वो प्रोनाउंस कहलाते हैं। ठीक है, तो प्रोनाउन की डेफिनेशन क्या होगी? A pronoun is a word used instead of a noun. Pronoun वो वर्ड होता है जो नाउन के स्थान पर या नाउन के बदले यूज़ किया जाता है। ठीक है, काइंड्स ऑफ प्रोनाउन, तो जो प्रोनाउन होते हैं वो सेवन काइंड्स होते हैं इसके। Personal, reflexive, emphatic, possessive, demonstrative, interrogative, relative. ठीक है, सबसे पहले हम देखेंगे personal pronoun. A pronoun used in place of the name of a person or thing is called a personal pronoun, है ना। एक ऐसा प्रोनाउन या एक ऐसा सर्वनाम जो किसी पर्सन या थिंग के नेम के स्थान पर यूज होता है उसको हम क्या कहते हैं? पर्सनल प्रोनाउन कहते हैं। जैसे I lost my pen, he broke the window. अब यहाँ पर I lost मतलब मैंने खोया, तो मेरा कुछ नाम है, ठीक है, मेरी जगह क्या यूज़ हुआ? नाम की जगह आई यूज़ किया। ही, है ना, उसने विंडो तोड़ी, ठीक है, तो ही कोई पर्सन है, उसकी जगह हमने क्या यूज़ किया? ही। तो दोनों के नेम की जगह क्या यूज़ हुआ? एक की जगह आई और एक की जगह ही। तो आई और ही दोनों क्या हो गए? पर्सनल प्रोनाउंस हो गए। ठीक है, कॉमनली हम लोग देखें स्पीकिंग में तो पर्सन्स जो होते हैं वो थ्री काइंड्स के होते हैं। कौन कौन से? First person, second person, third person. First person कौन होता है? जो बोलने वाला होता है, जो बोलता है, ठीक है, वो फर्स्ट पर्सन। जो सेकंड पर्सन होता है वो कौन होता है? सुनने वाला, है ना, सुनने वाला सेकंड पर्सन। थर्ड पर्सन कौन? जिसके बारे में बात की जा रही है, वो क्या हो गया? थर्ड पर्सन हो गया। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए उसका टेबल दे के रखा है। सिंगुलर एंड प्लूरल होते हैं पर्सन में भी। फर्स्ट पर्सन में सिंगुलर में क्या है? माई, ठीक है, सॉरी I का क्या और मी, ठीक है। प्लूरल में क्या हुआ? आई का प्लूरल क्या हो जाएगा? We, and मी जब हम इसका ऑब्जेक्ट के रूप में यूज़ करेंगे तो क्या हो जाएगा? अस। ठीक है, तो ये masculine, masculine and feminine gender के लिए यूज़ किया जाता है। ठीक है, सेकेंड पर्सन you, ठीक है, तो यू का प्लूरल क्या रहेगा? यू ही रहेगा। ये भी मैस्कुलिन एंड फेमिनिन के लिए यूज होता है। Third person he, she, it, ये तीनों होते हैं, याद रखिएगा। ही से और उसका जो ऑब्जेक्ट होता है वो क्या होता है? हिम, ठीक है। शी का ऑब्जेक्ट हर एंड it जो होता है, यहाँ पर देखिए ही किसके लिए यूज होता है? मस्कुलिन के लिए यूज होता है, she feminine के लिए यूज होता है एंड it neuter के लिए यूज होता है, ठीक है, जेंडर के लिए। तो यहाँ पर ही का प्लूरल क्या हो जाएगा? ही, she, it, इन सब का प्लूरल क्या होगा? दे, एंड ऑब्जेक्टिव फॉर्म क्या होगा इसका? देम। ये मस्कुलिन, फेमिनिन एंड न्यूटर तीनों के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। Next, reflexive pronouns. Reflexive pronouns are used in sentences when the doer of an action and the persons or thing affected by the action are one and the same person or thing. Reflexive pronoun जो है सेंटेंस में यूज़ किए जाते हैं कब? जब जो डूअर होता है एक्शन का, मतलब जिसके द्वारा कार्य किया जा रहा है, और जो पर्सन उस कार्य से अफेक्टेड हो रहा है, प्रभावित हो रहा है, वो सेम हो। डूअर और अफेक्टेड होने वाला जो पर्सन है वो दोनों सेम हो, तब वो हम किसका, किस प्रोनाउन का यूज़ करते हैं? रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो जो नाउन एंड प्रोनाउन होता है एक सेंटेंस में, ठीक है, डूअर के लिए जो हम यूज़ करते हैं वो क्या होता है? हमारे सेंटेंस का सब्जेक्ट होता है। एंड जो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन हम यूज़ करते हैं जैसे ये है ना, वो क्या होता है? हमारे सेंटेंस का ऑब्जेक्ट होता है, ठीक है। इसको इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट भी कहा जाता है, है ना। तो यहाँ पर देखिए प्लेयर क्या है? डूअर है, है ना, सब्जेक्ट का। एंड ये क्या है यहाँ पर? हर्ट क्या है? वर्ब है, ठीक है। तो कौन हर्ट हो रहा है? हिमसेल्फ, ठीक है, वो खुद, है ना। तो ये क्या हो गया? रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन हो गया। नेक्स्ट है emphatic pronouns. Emphatic pronouns are used to emphasize or stress that the doer is the very person or thing responsible for the action or that is that the action is done to certain person, uh, to a certain person or thing and not other. Emphatic pronouns जो होते हैं वो डूअर जो होता है, है ना, डूअर को एम्फेसाइज करता है या उसको स्ट्रेस देता है उस पर, ठीक है, जोर डालता है या उसको खास करके उसको बताया जाता है, है ना। एंड जो भी एक्शन उसके द्वारा किया जा रहा है वो उसी के लिए किया जा रहा है, ठीक है, दूसरे के लिए नहीं किया जा रहा है। तो वहाँ ऐसी कंडीशन में हम जिस प्रोनाउन का यूज़ करते हैं उसको क्या कहा जाता है? एम्फेटिक प्रोनाउन कहा जाता है। जैसे I myself made this tasty cake, ठीक है, तो ये किसने, मैंने खुद ने बनाया है और किसके लिए बनाया है? खुद के लिए बनाया, और कोई इंक्लूड नहीं है, ठीक है। मतलब मैंने खुद ने ये काम, मैं किसी को और को इंक्लूड नहीं किया है, उसने खुद ने किया है, ठीक है। तो यहाँ पर जब हम लोगों ने ये वाला जो प्रोनाउन यूज़ किया माई सेल्फ, ये कौन सा प्रोनाउन हुआ? एम्फेटिक प्रोनाउन हुआ। Now turn over the page. Reflexive pronoun and emphatic pronoun दोनों देखने में हमको एक जैसे लगते हैं, कंफ्यूजन क्रिएट होता है, लेकिन एक क्लू है जो उसको अलग करता है। जैसे रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन जो होते हैं हमको उससे किसका आंसर मिलता है? हुम का आंसर मिलता है। किसे? जैसे हमने अभी एक सेंटेंस पढ़ा था ये, the player has hurt himself, है ना, प्लेयर ने हर्ट किया, किससे हर्ट किया, किससे का आंसर हमको किससे मिला? हिमसेल्फ से, ठीक है। तो ये कौन सा प्रोनाउन हुआ? रिलेटिव प्रोनाउन, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन हुआ, ठीक है। एंड इम्फेटिक प्रोनाउन क्या करता है? इम्फेसिस करता है, है ना, जो डूअर होता है उसको, ठीक है। नेक्स्ट है पॉजिटिव प्रोनाउन। तो यहाँ से हम सेकेंड पीरियड में कंटिन्यू करेंगे इसका, ठीक है, जो नेक्स्ट पीरियड रहेगा उसमें। Have a nice day.